नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और jaipurthepinkcity channel पर आपका स्वागत करता हूं। पैरों में ऊपर से लेकर नीचे तक भयंकर दर्द होता है तो इस इलाज से तुरंत ठीक हो जाएगा। पैरों में होने वाली झनझनाहट इस इलाज को करने के बाद कभी नहीं होगी। साइटिका वाला हिप्स से चालू होकर थाइज, घुटनों, पिंडलियों और एड़ी से होता हुआ पैर के पंजों तक जाने वाला दर्द इस इलाज को करते ही गायब हो जाता है और लाइफ का खोया हुआ मजा वापस आने लग जाता है। इसके लिए कोई दवा नहीं लेनी है, कोई घरेलू नुस्खा नहीं बनाना है, कोई पैसा खर्च नहीं करना है। जैसे मैं बता रहा हूं बस वैसे ही करना है। इसके लिए आप बेड या जमीन पर कहीं भी पेट के बल लेट जाएं। इसके बाद अपने दोनों हाथों को हिप्स के नीचे इस तरह से रख लें। अब आपको एक पैर ऊपर उठाना है। ऊपर उठाकर जितनी देर इजीली रोक कर रख सकें उतनी देर रोक कर रखें और फिर पैर वापस नीचे टिका लें। ये एक योगासन है जिसका नाम अर्धशलभासन है क्योंकि इसको एक एक पैर से किया जाता है। एक पैर से पांच बार इसे करना है, फिर दूसरे पैर से भी इसी तरह से पांच बार करना है। इसमें यह ध्यान रखें कि पैर को घुटनों से नहीं मोड़ें, बल्कि बिना मोड़े सीधे रखते हुए ही ऊपर ले जाना है। इस तरह शुरू में पांच बार से चालू करें और धीरे-धीरे बढ़ाते हुए पचास बार तक इसे करें। आप इसे रोजाना सुबह, शाम को या रात को किसी भी टाइम खाली पेट करें। ये अर्धशलभासन आपके पुराने से पुराने हिप्स से लेकर पंजे तक होने वाले पैर के दर्द को हमेशा के लिए जड़ से खत्म कर देगा और आपको लाइफ का मजा आ जाएगा। इस योगासन के साथ कुछ सावधानियां भी जरूर रखें ताकि पैर का दर्द तेजी से ठीक हो जाए और दोबारा नहीं हो। भारी वजन जैसे पानी की बाल्टी, गैस सिलेंडर वगैरह नहीं उठाएं। खट्टे फलों को छोड़कर सभी सीजनल फ्रूट्स खाने चाहिए। ठंडी चीजें जैसे आइसक्रीम और कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह नहीं खाएं पिएं क्योंकि ये दर्द को ठीक नहीं होने देंगी। बस आप इस योगासन को कीजिए, साथ में इन सावधानियों का ख्याल रखिए और अपने पैरों का दर्द हमेशा के लिए भूल जाइए। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity channel को सब्सक्राइब कीजिए।